हेलो दोस्तों, आप सभी का Allaboutsocius में स्वागत है और ये समाजशास्त्र की कॉम्पिटिटिव सीरीज है। इसमें अभी हम लोग संस्कृति के बारे में चर्चा कर रहे हैं और आप लोगों ने संस्कृति से संबंधित जो परिभाषाएं थीं, आखिर में विभिन्न विचारकों ने कौन से विचार दिए हैं, संस्कृति से संबंधित उनका कथन क्या है, संस्कृति की विशेषताएं क्या होती हैं, इसके बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं। इसी कड़ी में आज हम लोग भौतिक और अभौतिक संस्कृति क्या होती है इसके बारे में समझेंगे। विभिन्न विचारकों ने इसके बारे में क्या कथन दिए हैं या उनका क्या विचार रहा है उसके बारे में समझेंगे। साथ ही जो संस्कृति के तत्व होते हैं या संस्कृति के उपादान में संस्कृति के तत्व हैं और संस्कृति के Pratimaan हैं, क्षेत्र हैं, इस प्रकार से जो विभिन्न अवधारणाएं हैं उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। और साथ ही Sanskritik Vilambana की अवधारणा किसने दी है और आखिर में Sanskritik Vilambana होता क्या है, इसके पीछे कारण क्या होता है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो चलिए हम लोग आज का लेक्चर प्रारंभ करते हैं। सबसे पहला टॉपिक है कि भौतिक और अभौतिक संस्कृति आखिर में क्या होती है। भौतिक संस्कृति की बात करें तो भौतिक संस्कृति के अंतर्गत मानव द्वारा निर्मित सभी भौतिक एवं मूर्त वस्तुओं को सम्मिलित किया जाता है। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान देंगे कि ये मानव द्वारा निर्मित होता है और ये मूर्त होता है, हमें दिखाई दे सकता है, हम इन्हें छू सकते हैं, देख सकते हैं। तो जिन्हें हम देख सकते हैं, छू सकते हैं और इंद्रियों द्वारा जिनका आभास कर सकते हैं, अर्थात ये मूर्त रूप में होता है। जैसे कि घड़ी है, पेन है, पंखा है, मशीन है, औजार है, वस्त्र, रेल, वायुयान, टेलीफोन, टीवी, जो भी चीज़ें हमें अपने आसपास मूर्त रूप में दिखाई देती हैं वो सभी की सभी भौतिक संस्कृति के अंतर्गत आती हैं। अभौतिक संस्कृति क्या होती है? तो अभौतिक संस्कृति के अंतर्गत उन सभी सामाजिक तथ्यों को सम्मिलित किया जाता है जो कि अमूर्त होते हैं, अर्थात हमें दिखाई नहीं देते हैं, जिनका कोई मापतौल, आकार और रंग रूप नहीं होता है, इंद्रियों द्वारा जिनका स्पर्श नहीं होता है, वरन जिन्हें केवल हम महसूस कर सकते हैं। जैसे सामाजिक विरासत में प्राप्त विचार हैं, मानदंड हैं, विश्वास हैं, व्यवहार हैं, प्रथा, रीति रिवाज, कानून, ज्ञान, कला, भाषा, नैतिकता, ये सभी के सभी जो हैं वो अभौतिक संस्कृति के अंतर्गत आते हैं। अब इन दोनों में अंतर क्या है ये हम लोग देख लेते हैं। तो अभौतिक संस्कृति जो होती है वह अमूर्त होती है, हमें दिखाई नहीं देती है, जबकि भौतिक संस्कृति जो होती है वो मूर्त होती है। अभौतिक संस्कृति भौतिक संस्कृति की अपेक्षा धीमी गति से परिवर्तित होती है, अतः वह भौतिक संस्कृति की अपेक्षा स्थिर होती है। <coughs> सॉरी।
तो जो अभौतिक संस्कृति है, जैसे कि हमारे जो विश्वास होते हैं, प्रथा होते हैं, रीति रिवाज होते हैं, कानून होते हैं, ये जो होते हैं भौतिक संस्कृति की अपेक्षा काफ़ी धीमी गति से परिवर्तित होते हैं। जबकि वहीं पे अगर भौतिक संस्कृति में हम देखें तो आप लोग देख सकते हैं कि एक अगर सिंपल सा एग्जाम्पल लें हम, तो अगर मोबाइल को देखें तो मोबाइल का आप लोग देखेंगे कुछ ही सालों में कितना पैटर्न चेंज हो गया, लेकिन हमारे विचारों का पैटर्न जो होता है वो उतना तेज़ी से चेंज नहीं होता है। अभौतिक संस्कृति का संबंध मानव के आंतरिक जीवन से है, जबकि भौतिक संस्कृति का संबंध जो है वो बाह्य जीवन से है। अभौतिक संस्कृति में वृद्धि जो होती है वो धीमी गति से होती है, जबकि भौतिक संस्कृति में तीव्र गति से होती है। अभौतिक संस्कृति की अपेक्षा भौतिक संस्कृति जो होती है वो शीघ्र ही ग्राह्य होती है, अर्थात हमें उसे आसानी से ग्रहण कर लेते हैं। भौतिक संस्कृति सरल होती है, जबकि अभौतिक संस्कृति की प्रकृति जो होती है वो जटिल होती है। भौतिक संस्कृति संचयी होती है, हम उसे संचय करके अपने पास रख सकते हैं। आविष्कारों के कारण उसमें वृद्धि होती जाती है, जबकि अभौतिक संस्कृति में भौतिक के समान संचय एवं वृद्धि नहीं पाई जाती है। भौतिक संस्कृति का मूल्यांकन जो है वो लाभ एवं उपयोगिता के आधार पर किया जाता है। तो हम जब भी भौतिक संस्कृति की बात आएगी तो इसका मूल्यांकन हम हमारे जीवन में उसकी क्या उपयोगिता है, इससे उसका महत्व होता है। जबकि अभौतिक संस्कृति का मूल्यांकन भौतिक वस्तुओं की तरह उपयोगिता से नहीं किया जा सकता है। <coughs> सॉरी, एक्चुअली मुझे थोड़ा सा कोल्ड और फीवर भी है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है लेक्चर अटेम्प्ट करने में, बट ठीक है, इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट दिख रहा होगा, इथॉस और इडोस। ये दोनों जो कॉन्सेप्ट है ये क्रोबर के द्वारा दिए गए हैं और इसको हम याद करने का तरीका आप लोगों को बता देते हैं। इथॉस, इसको थॉट से जोड़ लीजिएगा आप लोग। इथॉस को थॉट से, थॉट मीन्स होता है विचार, तो इथॉस जो होता है वो हमारा अभौतिक संस्कृति का रूप माना जाता है, जबकि ईडोस जो है वो भौतिक संस्कृति का रूप होता है। तो इसको आप लोग आसानी से याद कर सकते हैं, सिर्फ एक को याद रखिए, इथॉस तो ई थॉट कर दीजिए उसे, और थॉट जो होता है वो विचार होता है, विचार जो होती है वो अभौतिक संस्कृति होती है। तो इस प्रकार से इथॉस और ईडोस आप दोनों लोगों को याद रहेगा।
संस्कृति के प्रकट एवं अप्रकट तत्व की बात करें तो ये जो अवधारणा है ये क्लूखॉन के द्वारा दी गई है। प्रकट जो है जैसा कि नाम से ही लग रहा है तो ये भौतिक संस्कृति के बारे में बता रहा है और अप्रकट तत्व जो होते हैं वो अभौतिक संस्कृति के बारे में। संस्कृति निर्धारणवाद की बात यदि करें, यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट निकल के आता है, तो संस्कृति निर्धारणवाद आखिर में क्या होता है? तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि कार्ल मार्क्स, अगर हम मार्क्स के विचारों की बात करें तो उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि चाहे वो समाज की राजनीतिक संरचना है, सामाजिक संरचना है या सांस्कृतिक संरचना है या धार्मिक संरचना है, इन सभी के पीछे का जो बेस है वो हमारा आर्थिक है। तो इन्होंने आर्थिक निर्धारणवाद की बात की थी। इन्होंने कार्ल मार्क्स ने ये भी कहा था कि जो संस्कृति है इसके लिए भी कहीं न कहीं आर्थिक जो स्थितियाँ होती हैं वो ज़्यादा उत्तरदायी होती हैं। लेकिन वहीं पे अगर बात करें <coughs> अन्य विचारकों की, तो वो ऐसा मानते हैं कि संस्कृति जो होती है वो मानव जीवन में एकदम प्रमुख भूमिका निभाती है और इसका जो एकदम पुरजोर समर्थन किया है वो किया है लेस्ली वाइट ने। तो लेस्ली वाइट ऐसा कहते हैं कि जो संस्कृति होती है वो मानव जीवन में एकदम की पॉइंट होती है, केंद्र बिंदु में होती है। संस्कृति के बिना मानव का जीवन अधूरा है। सृजनशील अल्पसंख्यक का जो कॉन्सेप्ट है ये की टर्म दिया गया है टॉयनबी के द्वारा। और सृजनशील अल्पसंख्यक आखिर में होता क्या है तो इसके बारे में मैं बता दूं कि जैसे कि टॉयनबी ऐसा कहते हैं कि समाज में जो संस्कृति होती है वो अपना अस्तित्व बनाए रखती है और ये कुछ ऐसे मनुष्य होते हैं उस समाज में, उस संस्कृति में कि जो कि उसमें एक पॉजिटिव वे में, सकारात्मक रूप में परिवर्तन भी लाते हैं और इस प्रकार से जो संस्कृति होती है वो सुदृढ़ रूप से आगे को बढ़ती रहती है। तो उन्हीं लोगों को इन्होंने सृजनशील अल्पसंख्यक कहा है। तो आप लोगों को अगर परीक्षा में पूछ दिया जाए कि सृजनशील अल्पसंख्यक का कॉन्सेप्ट किसने दिया है तो ये टॉयनबी के द्वारा दिया गया है। संस्कृति और Sanskritik Sankul क्या होते हैं ये भी एक कॉन्सेप्ट है। तो संस्कृति आप लोगों को पता है कि हमारे आसपास में जो भी हमारे व्यवहार करने के तरीके, जीवन जीने के तरीके जो दिखते हैं उन्हीं को हम संस्कृति कहते हैं। पूरी समग्रता को अगर अपने जीवन की देख लें तो उसको हम संस्कृति कहते हैं।
<coughs> सॉरी। लेकिन अगर संस्कृति संकुल की बात करें तो जैसे कि संस्कृति के किसी एक पक्ष में जो संस्कृति के तत्व होते हैं और अगर वो अर्थपूर्ण रूप में एक दूसरे से संबंधित हैं तो उनको संस्कृति संकुल कहते हैं। इसको उदाहरण से हम समझ सकते हैं कि जैसे अगर हम धार्मिक परिवेश को देखें तो वहाँ पे एक अलग तरीके की ही संस्कृति संकुल हमें नज़र आएगी, जैसे कि पूजा पाठ करने के तरीके किस प्रकार से रहेंगे, वहाँ की व्यवस्था किस प्रकार से रहेगी, अरेंजमेंट जो भी रहेगा उससे संबंधित, तो उसको हम उससे संबंधित संस्कृति संकुल बोल सकते हैं। या इसका एक बहुत ही अच्छा उदाहरण आप ले सकते हैं कि जैसे हॉकी का कोई अगर खेल है या फिर क्रिकेट का जो गेम होता है तो उसमें क्रिकेट के बल्ले से लेके बॉल से लेके और जो प्लेयर होते हैं उनमें रेफरी होते हैं, उस सारे के सारे मिला के एक संस्कृति संकुल का निर्माण करते हैं। तो उम्मीद है कि अभी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि संस्कृति जो होता है वो संपूर्ण पक्ष होता है, जबकि संस्कृति संकुल जो होता है वो संस्कृति का एक विशिष्ट पक्ष होता है, जो कि एक मीनिंग पूर्ण हमें व्यवस्था दिखाई देती है उसमें। तो अगर मान लेते हैं कि क्रिकेट का जैसे मैच होता है और उसमें अगर हम सिर्फ बैट की बात करें या बॉल की बात करें या फिर सिर्फ फील्ड की बात करें तो उससे कोई मीनिंग नहीं निकलता है। लेकिन अगर जब इसके सारे तत्व एक साथ अरेंज होते हैं तो हमें क्रिकेट का जो गेम है उसका पैटर्न समझ में आ जाता है कि अच्छा क्रिकेट का गेम चल रहा है। तो ये जो होता है ये संस्कृति के संकुल कहलाते हैं। अब संस्कृति के उपादान की बात कर लेते हैं तो इसमें सबसे पहला जो है वो आता है Sanskritik Tatva. Sanskritik Tatva क्या होता है? तो संस्कृति की वह छोटी से छोटी इकाई जिसका और अधिक विभाजन नहीं किया जा सके वह Sanskritik Tatva कहलाता है। <coughs> सॉरी, तो Sanskritik Tatva को हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि जो संस्कृति के तत्व हैं उसका विभाजन नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं, लेकिन उसका कोई मीनिंग पूर्ण अर्थ नहीं निकल पाएगा। इसलिए वह छोटी से छोटी इकाई जिसका कुछ मीनिंग निकले, जैसे कि अगर हम एक उदाहरण लेते हैं कि एक अगर पेन है, अगर मान लेते हैं कि ये एक पेन है या फिर पेन ही मान लेते हैं, तो ये पेन जो है इसका मान लेते हैं कि ये कैप है। कैप को अगर अलग निकाल दें, पेन का अलग जो बॉडी पार्ट्स है वो अलग कर दें, इसकी रिफिल जो है बीच में पड़ी हुई है उसको हम अलग कर दें, तो उसका कोई मीनिंग नहीं निकलेगा, जबकि अगर पूरे पेन को हम एक साथ लेते हैं तो ये एक अर्थपूर्ण संरचना हमें देती है जिस जो कि हम यूज कर सकते हैं, हमारे उपयोग में आ सकता है। तो इस प्रकार से संस्कृति की वह छोटी से छोटी इकाई जिसका और अधिक विभाजन नहीं किया जा सके वह Sanskritik Tatva कहलाता है। एस सी दुबे का कथन है यहाँ पे कि संस्कृति तत्वों को हम संस्कृति के गठन की सरलतम व्यावहारिक इकाइयाँ मान सकते हैं। तो ये इनका की टर्म होता है Sanskritik Tatva के डेफिनेशन में, सरलतम व्यवहारिक इकाइयाँ। हर्स्कोविट्ज का कथन देखें तो किसी निर्दिष्ट संस्कृति में पहचानी जा सकने वाली सबसे छोटी इकाई जो होती है वो संस्कृति तत्व कहलाती है। तो ये जो रेड कलर से आप लोगों को हाईलाइट दिख रहा है ये इसका की टर्म है। क्रोबर का कथन है, यहाँ पे ये नेक्स्ट लाइन पे होना चाहिए। क्रोबर का कथन है कि संस्कृति तत्व संस्कृति का अल्पतम परिभाषित तत्व होता है। तो ये जो है अल्पतम परिभाषित तत्व जो होता है ये इनका की टर्म है क्रोबर का। जेकब्स तथा स्टर्न का कथन है कि Sanskritik Tatva संस्कृति की वह आविष्कृत तथा हस्तांतरित इकाइयाँ होती हैं। तो ये आविष्कृत और हस्तांतरित इकाइयों की बात करते हैं जिनको विवरण या सैद्धांतिक अध्ययन के लिए विभिन्न भागों में विभाजित नहीं किया जा सकता है। तो ये कथन जैकब्स और स्टर्न के द्वारा दिया गया है। अब बात करते हैं संस्कृति संकुल की। तो कई प्रकार के जब संस्कृति तत्व एक अर्थपूर्ण रूप से जुड़ जाते हैं तो उन्हें संस्कृति संकुल कहते हैं। एस सी दुबे का कथन हम लोग देख लेते हैं। संस्कृति संकुल समान धर्मों अथवा पूरक संस्कृति सा, संकुल सांस्कृतिक तत्वों का वह समग्र समूह है जो कि इनके अर्थपूर्ण ढंग से परस्पर संबंधित होने से बनता है। तो यहाँ पे इन्होंने कहा है <coughs> सॉरी, संस्कृति संकुल जो होता है वह समान धर्मों अथवा पूरक संस्कृति संकुल जो होता है वह सांस्कृतिक तत्वों का वह समग्र समूह है जो कि इनके अर्थपूर्ण ढंग से परस्पर संबंधित होने से बनता है। तो अर्थपूर्ण ढंग से परस्पर संबंधित जो है वो इनका की टर्म हो जाता है संस्कृति संकुल के रेफरेंस में। इसी कथन को दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है कि जब सांस्कृतिक तत्व परस्पर अर्थपूर्ण ढंग से जुड़ जाते हैं और वे मानव आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं तो उसे हम Sanskritik Sankul कहते हैं।
अब इनका तीसरा जो संस्कृति का जो उपादान है, इसमें संस्कृति Pratimaan आता है और सांस्कृतिक सॉरी संस्कृति Pratimaan की जो अवधारणा है वह ruth benedict के द्वारा दिया गया है, जो कि इनकी पुस्तक पैटर्न ऑफ culture में दिया गया है। संस्कृति Pratimaan की अवधारणा संस्कृति की मूलभूत प्रेरणाओं और आदर्शों का अध्ययन करती है। तो आप लोगों को Pratimaan से ही पता चल रहा है कि ये पैटर्न्स की बात करता है कि किस प्रकार से हमारे जो पैटर्न्स हैं संस्कृति के culture के हैं वो हमें क्या बता रहे हैं। तो इसमें जो किस चीज़ का अध्ययन आखिर में किया जाता है, तो इसमें मूलभूत प्रेरणाएं और जो आदर्श होते हैं संस्कृति के या समाज के, उसका अध्ययन करते हैं, जो कि संस्कृति को एक विशेष दिशा एवं स्वरूप देते हैं। इन्होंने अर्थात ruth benedict ने तीन संस्कृतियों का अध्ययन किया था। पहला है प्यूब्लो इंडियन, दूसरा है डोबो और तीसरा है क्वाकी उट्टल। इन तीनों को हम लोग समझ लेते हैं। ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ये एग्ज़ाम्स में पूछ दिया जाता है कि आखिर में जो प्यूब्लो इंडियंस है, डोबू है, क्वाकी उटल है, इसका क्या प्रॉपर्टीज हैं या क्या विशेषताएं हैं, तो इस तरीके से भी पूछ दिया जाता है, या इन संस्कृतियों का अध्ययन किसने किया था ये भी पूछ दिया जाता है। सुव्यवस्था एवं शासन पे जोर दिया जाता है तथा व्यक्तिगत दिखावे को अनुचित माना जाता है। तो ये प्यूब्लो जो इंडियन है उनकी ये विशेषता है कि ये सुव्यवस्था एवं शासन पे ज़्यादा जोर देते हैं और व्यक्तिगत जो दिखावा होता है उसको ये लोग गलत मानते हैं। वहीं पे इसी के विपरीत जो डोबू संस्कृति इन्होंने देखी थी, इसमें बिल्कुल इसके विपरीत कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिले थे। ये लोग जो होते हैं वो संकालु प्रवृत्ति के होते हैं, धोखेबाज होते हैं, अपने को और अपनी धारणाओं को दूसरों से श्रेष्ठ मानने वाले तथा संघर्षशील प्रकृति के होते हैं। वहीं पे अगर तीसरी संस्कृति क्वाकी उट्टल की बात करें तो इस संस्कृति के लोग अपनी महत्ता के सपने देखते हैं और बड़प्पन दिखावे के लिए विभिन्न प्रकार के प्रदर्शन करते हैं। तो ये तीन प्रकार की संस्कृतियों का अध्ययन ruth benedict ने किया था। <coughs> सॉरी, हस्कोविट्स की हम कथन देख लेते हैं। तो इन्होंने कहा है कि संस्कृति Pratimaan जो होता है वह एक संस्कृति के तत्वों का वह डिज़ाइन है। ये डिज़ाइन की बात करते हैं, इनका की टर्म है, जो कि उस समाज के सदस्यों के व्यक्तिगत व्यवहार Pratimaan के माध्यम से व्यक्त होता हुआ जीवन के इस तरीके को संबद्धता, निरंतरता एवं विशिष्टता प्रदान करता है। तो हर्स्कोविट्ज के जो कथन है संस्कृति Pratimaan से संबंधित, उसमें इनका की टर्म डिजाइन आ जाता है, संबद्धता, निरंतरता एवं विशिष्टता आ जाता है। अब बात करते हैं संस्कृति क्षेत्र की। तो सांस्कृतिक क्षेत्र की अवधारणा का सबसे पहले अगर कोई प्रयोग किया था तो वो विस्लर ने किया था और इन्होंने अमेरिकी इंडियन संस्कृतियों के अध्ययन के द्वारा इनका जो अवधारणा है ये संस्कृति क्षेत्र का इन्होंने दिया था। अब एस सी दुबे का कथन देख लेते हैं। इन्होंने कहा है कि कतिपय संस्कृति तत्व या Sanskritik Sankul एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र में फैलकर संस्कृति क्षेत्र का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग विशेष भौगोलिक क्षेत्र की बात हो रही है। इन्होंने एस सी दुबे ने कहा है कि जो भी Sanskritik Tatva होते हैं या Sanskritik Sankul होते हैं या एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र में जो फैलते हैं तो वो संस्कृति क्षेत्र का निर्माण करते हैं। हर्स्कोविट्ज का कथन है कि वह क्षेत्र जिसमें समान संस्कृतियां पाए जाते हैं एक संस्कृति क्षेत्र कहलाता है। तो समान संस्कृतियों की बात हर्स्कोविट्ज करते हैं। हावेल का कथन है कि एक संस्कृति क्षेत्र भौगोलिक क्षेत्र के उस भाग के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिससे संस्कृति इतनी मात्रा में समानता प्रकट करती है कि उसे इन संस्कृतियों से पृथक सॉरी पृथक कर दिया जाता है जो कि उस क्षेत्र से बाहर होते हैं। तो यहाँ पे बात समानता की हो रही है कि एक समान संस्कृति का एक अपना क्षेत्र होता है और उन संस्कृतियों को पृथक कर दिया जाता है जो कि इस क्षेत्र से बाहर होते हैं। अब यहाँ पे हम लोग एक और हर्स्कोविट्ज का कथन देख लेते हैं संस्कृति क्षेत्र संबंधित। इन्होंने कहा है कि संस्कृति क्षेत्र महत्वपूर्ण है क्योंकि यह यह दिखाता है कि किस प्रकार से आंतरिक संगठन की भांति भूमि के विस्तार में भी मानव सभ्यता की एकताएं कामन कायम रहती हैं। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये कथन जो है ये हर्स्कोविट्ज का है। मानव सभ्यता की एकताओं की बात करते हैं कि ये एक जो संस्कृति क्षेत्र होता है उसमें हमें कायम रूप में दिखती हैं। Sanskritik Vilambana की बात करते हैं अब। तो Sanskritik Vilambana का जो कॉन्सेप्ट है वो अमेरिकन समाजशास्त्री डब्ल्यू एफ आगबर्न के द्वारा दिया गया था। ये इनकी पुस्तक सोशल चेंज जो कि 1922 में प्रकाशित हुई थी, इसमें इन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया है।
और Sanskritik Vilambana का अर्थ ये होता है कि जैसा हम लोग अपने पिछले अभी जो दो तीन स्लाइड पिछले हम लोग कॉन्सेप्ट में देखे कि जो अभौतिक संस्कृतियाँ होती हैं वो बहुत ही धीमी गति से आगे को बढ़ती हैं या विकसित होती हैं, जबकि भौतिक संस्कृतियाँ जो होती हैं उनका विकास बहुत तेज़ी से होता है। तो अगर हम देखें कि भौतिक संस्कृति मान लेते हैं, यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि भौतिक संस्कृति जो है, भौतिक संस्कृति जो है वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है, लेकिन इसी समय काल से अगर हम इसी टाइमलाइन को देखें तो भौतिक संस्कृति जो है वो बहुत आगे बढ़ गई, लेकिन अभौतिक संस्कृति जो है वो बहुत ही स्लोली आगे बढ़ रही है। इसके पीछे रीज़न क्या है, इसका हम लोग कुछ एग्जाम्पल भी समझेंगे। तो जो भौतिक संस्कृति और भौतिक संस्कृति के बीच का जो ये गैप दिखता है इसी को Sanskritik Vilambana कहते हैं। इसको अभी हम लोग डिटेल में भी समझेंगे। फेयरचाइल्ड का कथन है इससे संबंधित कि संस्कृति के अंतः संबंधित या अन्योन्याश्रित दो भागों के परिवर्तन की गति में समकालीनता के अभाव को सांस्कृतिक पिछड़ापन कहा जाएगा। तो यहाँ पे ये फेयरचाइल्ड का जो Sanskritik Vilambana का जो कथन है उसमें समकालीनता का अभाव की टर्म्स आप लोगों को दिखेगा। इन्होंने कहा है कि जिससे संस्कृति में अव्यवस्था या कुसमायोजन उत्पन्न हो जाता है। तो ये कथन जो है ये फेयरचाइल्ड का है। और आगबन ने खुद Sanskritik Vilambana के बारे में क्या कहा है उसको भी हम लोग देख लेते हैं। इन्होंने कहा है कि आधुनिक संस्कृति के विभिन्न भाग समान गति से परिवर्तित नहीं हो रहे हैं। कुछ भागों में दूसरों की अपेक्षा अधिक तीव्र गति से परिवर्तन हो रहे हैं और चूँकि संस्कृति के सभी भाग एक दूसरे पर निर्भर हैं और एक दूसरे से संबंधित हैं, अतः संस्कृति के एक भाग में होने वाले तीव्र परिवर्तन से दूसरे भागों में भी अभियोजन की आवश्यकता होती है, अर्थात रीएडजस्टमेंट करने की आवश्यकता होती है। तो ये कथन जो है ये आगबन का है। Sanskritik Vilambana के कारण क्या होते हैं इसको हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहला कारण तो होता है रूढ़िवादिता होती है कि हमारे जो पहले से विचार चले आ रहे हैं, हम भले नई नई जो टेक्नोलॉजी है उसको तो एक्सेप्ट कर लेते हैं, हमारे घर में नए तरीके का फ्रिज होना चाहिए, नए तरीके की टेलीविज़न होनी चाहिए, नई टेक्नोलॉजी का मोबाइल फ़ोन होना चाहिए, हम हर सुविधाओं को लेना चाहते हैं, लेकिन हमारी जो सोच है उसको हम नहीं बदलना चाहते हैं। इसका बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल अगर मैं दूं तो जैसे कि मान लेते हैं कि हम जब एग्ज़ाम देते हैं तो हम अपनी पढ़ाई तो करते ही करते हैं, पढ़ाई से ज़्यादा एक कहीं पक्ष हमारा जो होता है वो इस पे भी होता है कि हे ईश्वर, पूजा करके जाते हैं या फिर हम इस तरीके की भावनाएं अपने अंदर रखते हैं कि हे ईश्वर हमें पास कर देना, तो हम ऐसा कर आपको ये पूजा करेंगे या ये चढ़ावा देंगे। तो इस प्रकार की जो भावनाएं हैं वो हमें देखने को मिलती हैं। नवीनता के प्रति भय, जो भी हमें अगर मान लेते हैं कि परिवर्तन हो रहे हैं तो हम उससे कहीं ना कहीं एक डर भी रहता है कि इस परिवर्तन से हमारे समाज में कुछ कुप्रभाव न देखने को मिले, तो नवीनता के प्रति एक भय की भावना भी होती है। अतीत के प्रति हमारा निष्ठा होता है, अतीत के प्रति लगाव भी होता है कि हम पिछली जो भी विचार हैं, जो भी रीति रिवाज हैं, प्रथाएं हैं, उनको हम छोड़ना नहीं चाहते हैं, उसको सहेज के अपने जीवन में रखना चाहते हैं। निहित स्वार्थ भी होता है, हम अपने स्वार्थों के अनुसार ही जो भी कुछ ऐसे रूल्स रेगुलेशन जो हैं बने हुए हैं उनको वैसे ही बनाए रखना चाहते हैं, क्योंकि उसमें हमारा निहित स्वार्थ भी होता है। नवीन विचारों की जांच में कठिनाई होती है। अगर हम कोई नया विचार आता है समाज में तो हम चूँकि उसके बारे में नहीं जानते हैं इसलिए भी उससे हम दूर ही रहना चाहते हैं कि पता नहीं इसका फ्यूचर में रिजल्ट जो होगा वो क्या देखने को मिलेगा। परिवर्तन के प्रति विचारों में भिन्नता होती है कि अगर किसी भी वजह से अगर कोई परिवर्तन हमें दिख रहा है समाज में तो प्रत्येक व्यक्ति का अपना उसके विचार में भिन्नता दिखाई देगी, कोई उसके समर्थन में होगा, कोई उसके समर्थन में नहीं होगा। तो इस प्रकार से विचारों में भी हमें जो भी समाज में परिवर्तन होगा उसमें भिन्नता दिखाई देती है। और संस्थाओं द्वारा परिवर्तन का विरोध भी हमें देखने को मिलता है। जो हमारी संस्थाएं होती हैं वो भी परिवर्तन का विरोध नहीं करना चाहती हैं। संस्थाएं कौन सी होती हैं? जो भी हमारे डेली जीवन में जो कार्य करने के नियम हैं, कानून हैं या एक नियमावली है, उन्हीं को हम संस्था कहते हैं। और वो जो होती हैं वो परिवर्तन का विरोध करती हैं। जैसे कि आज भी आप लोग अगर देखेंगे कि भले हमारा साइंस टेक्नोलॉजी चाहे जितने आगे आ गया है, अगर हमें एक मिसाइल को लॉन्च करना है तो आप लोग ये देखेंगे कि भले मिसाइल लॉन्च करना है, सब कुछ हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर मिसाइल को लॉन्च करना है तो उससे पहले पूजा ज़रूर किया जाता है। अर्थात एक भगवान के प्रति, अर्थात ईश्वर के प्रति श्रद्धा भी ज़रूर दिखाई जाती है। तो इस प्रकार से भारत में इस प्रकार की जो धारणा है, रूढ़िवादिता है, वो बहुत ज़्यादा दिखाई देती है और इसका जिक्र एम एन श्रीनिवास ने किया था। तो Sanskritik Vilambana से संबंधित भारत के परिप्रेक्ष्य में हर्स्कोविट्स और सॉरी बॉटोमोर और एम एन श्रीनिवास ने काफ़ी कुछ बताया है। तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा कि जो श्रीनिवास हैं, श्रीनिवास और बाटोमोर, इन दोनों विचारकों ने भारत के रेफरेंस में जो Sanskritik Vilambana है उसके बारे में काफ़ी कुछ अपने विचार दिए हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि आज का जो लेक्चर है वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। और यदि आप लोगों को मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आता है तो आप लोग लाइक किया करिए, कमेंट किया करिए, अपने दोस्तों में शेयर किया करिए। धन्यवाद।